हाय फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का mission coaching center में। इस वीडियो में बात करेंगे भारत के भूगोल के बारे में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या क्या बने। तो पहला ही चैप्टर है वो है सामान्य परिचय, जो क्षेत्रफल से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने, क्या क्या क्वेश्चन बने तो वो सभी डिस्कस कर लेते हैं। पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। कहता है कि भारत के संदर्भ में कौन से कथन सही हैं। कहता है भारत विश्व का छठा सबसे बड़ा देश है। नहीं भाई, तो मतलब पहला ही गलत हो गया। तो अगर पहला गलत हो गया तो मतलब पहला जहाँ पर दिया गया वो गलत, क्योंकि सातवां सबसे बड़ा देश है। संसार का लगभग दो दशमलव चार परसेंट क्षेत्र भारत के अंतर्गत आता है। सही है तो सही है। कर्क रेखा देश के बीच से गुजरती है जो अक्षांशीय विस्तार को दो बराबर भागों में बांटती है। ठीक है। भारत पूरी तरीके से उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में स्थित है। तो दो और तीन वाला आपका ऑप्शन सही है, चार वाला ऑप्शन गलत है। तो ये सी वाला ऑप्शन हो जाएगा, दो और तीन वाला। यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, आ, भारत कर्क रेखा, ये तो पढ़ लिया अभी जस्ट। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। कहता है इसमें भी जस्ट लिखा है कि भारत विश्व का पांचवा सबसे बड़ा देश है। नहीं, पांचवा नहीं, सातवां सबसे बड़ा देश है। उसके बाद कहता है कि यह स्थल स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल का 2.4 परसेंट भाग अधिकृत किए हुए। हाँ, ये तो सही बात है। उसके समूचा भारत उष्णकटिबंधीय उष्णकटिबंध में स्थित है, ये भी गलत है क्योंकि समूचा भारत नहीं है। साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर का उपयोग भारतीय मानक समय रेखा को निर्धारित करने के लिए किया जाता है। ये तो सही है आपका, दो और चार वाला ऑप्शन सही है, बाकी गलत है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है। जनसंख्या में पूछे तो दूसरा स्थान है। भारतवर्ष आकार में विश्व का कौन सा देश है? सातवां सबसे बड़ा देश है। और भारत का क्षेत्रफल संसार के क्षेत्रफल का 2.4 परसेंट है, परंतु इसकी इसकी संपूर्ण मानव जाति का 17 परसेंट जनसंख्या भारत में निवास करती है। ठीक है भाई, सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट ये बिल्कुल यानी करेक्ट डाटा है। ठीक है। भारतवर्ष में लगभग कितने गांव हैं? ये गांव का भी एक डाटा पूछा गया। क्या पूछा गया, कितने गांव हैं? तो भारतवर्ष में इनमें से कोई नहीं पूछे, मतलब अच्छा ऑप्शन नहीं दिए गए होंगे, आठ लाख ऐसे कोई डाटा। तो ये है चौंसठ कितने हैं भाई, छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस गाँव हैं। कितने? छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस गाँव लगभग में। उसके बाद में कह रहा है कि कौन सा जोड़ा सही नहीं है। तो कुछ डाटा दिया गया, कहता है कि भारत का कुल क्षेत्रफल बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, तो इसको साठ में दिया है दो three point two eight million वर्ग किलोमीटर, ये तो ठीक दिया गया डाटा। उसके बाद में पूछ रहा गया है कि कह रहा है कि आपसे कि भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है तो एट पॉइंट एट डिग्री चार मिनट उत्तरी से सैंतीस डिग्री छः डिग्री, सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश। और फिर उसके बाद भारत का देशांत रेखांक रेखांकीय विस्तार यानी देशांतरीय विस्तार है अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी से सत्तानवे डिग्री टू पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। तो ये आपका सही है। बाकी भारत में राज्यों की संख्या अट्ठाईस है, यहाँ पर छब्बीस दी गई तो इसलिए ये वाला गलत हो जाएगा। उसके बाद में अट्ठाईस स्टेट और आठ यूटी हैं। छब्बीस जनवरी दो हज़ार पचास, दो हज़ार बीस से भारत में कुल अट्ठाईस राज्य और आठ यूटी हैं। और नवीनतम केंद्र शासित यूटी कौन से हैं? तो दादर नगर हवेली और दमन दीव हो जाएँगे। अगला क्वेश्चन कहता है कि भारत की, भारत के लिए कथनों में कौन सा कथन असत्य है? तो ये हो जाएगा भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है, सही बात है। जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा है, सही है, मतलब हाँ ठीक है। इसकी भूमि सीमा का विस्तार लगभग पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है, सही है। सर्वप्रथम सूर्योदय मिजोरम में होता है, ये गलत, मतलब अरुणाचल प्रदेश में होता है सर्वप्रथम। तो इसका आंसर कहीं लिखा भी होगा, अरुणाचल प्रदेश में होता है ये लिखा नीचे। आप बात करते हैं अक्षांशीय विस्तार से क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। अक्षांशीय विस्तार का टॉपिक ही शुरू करते हैं। देखो भैया, अक्षांशीय विस्तार से पहला क्वेश्चन पूछा गया, भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है? तो अच्छा इनमें से कोई नहीं, ऐसा कोई डाटा मतलब इसमें से क्लियर डाटा कुछ दिया नहीं गया। तो ये अक्षांशीय विस्तार देखना भी अक्षांशीय विस्तार है उत्तर पूर्वी गोलार्ध में आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः उत्तरी छः डिग्री उत्तरी अक्षांश है। और आपका अगर पूछे आपका देशांतरीय विस्तार कितना है तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर है। कर्क रेखा भारत के लगभग बीचों बीच से होकर गुजरती है और इसलिए विकल्प डी इसमें बताया गया। अगला कह रहा है कि सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश निम्नलिखित में से किस एक से भी होकर गुजरता है? तो राजस्थान से होकर गुजरता है। जिस जिले से सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वह कौन सा जिला है? तो राजस्थान का जैसलमेर जिला हो जाएगा। बस इतने क्वेश्चन पूछे गए थे, तीन ही। ठीक है, अक्षांशी से तीन ही क्वेश्चन पूछे गए हैं बार बार। और अगला क्वेश्चन लिखते हैं भारत एवं भारत एवं कर्क रेखा, यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछे गए? तो देखो कर्क रेखा से एक बार क्वेश्चन ज़्यादा मैक्सिमम ये पूछा गया किस राज्य से होकर नहीं गुजरता है। आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कर्क रेखा भारत के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहा जाता है। चलते हैं सीधे क्वेश्चन पे ही चलते हैं। ये देखो इधर से गुजरती है, ये आपका आ, कर आ, आपका गुजरात है, एमपी है, छत्तीसगढ़ है, रांची है, झारखंड वाला, और फिर आपका पश्चिम बंगाल है, फिर आपका त्रिपुरा है, फिर मिजोरम है। ये राज्य हो जाते हैं। आप क्वेश्चन पे चलें सीधे। पहला क्वेश्चन क्या कहता है? पहला क्वेश्चन इधर है शायद।
हाँ, कहता है कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? तो बिहार से होकर गुजरती है, जो झारखंड वाला इलाका है, बिहार झारखंड इसमें लिखा है इस तरीके से, तो ये हो जाएगा। अच्छा, फिर उसके बाद में अगला क्वेश्चन कहता है कि कर्क रेखा, हाँ कर्क रेखा किन किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो ये उत्तर प्रदेश लिखा है, छत्तीसगढ़ लिखा है, झारखंड लिखा है, गुजरात लिखा है। तो ये लिखा गुजरात से गुजरती है और छत्तीसगढ़ से गुजरती है, झारखंड से, उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। तो आपका एक दो चार वाला ऑप्शन सही हो जाए। कर्क रेखा गुजरती है कहाँ से? तो ये मध्य प्रदेश है, त्रिपुरा, मिजोरम सभी राज्यों से गुजरती है। कितने भारतीय राज्यों से? आठ राज्यों से। भारत का एक राज्य से कर्क रेखा गुजरती है तो ये हो जाता है झारखंड से, बाकी राज्यों से होकर नहीं गुजरती है। कर्क रेखा नहीं गुजरती है, कौन सा राज्य है इसमें? मणिपुर है, ठीक है। अगला इसमें देखो कौन कौन कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित है? तो ये हो जाता है गांधीनगर, ठीक है, गांधीनगर हो जाता है सबसे निकटतम दूरी पर स्थित है गांधीनगर। कौन सा नगर, कौन सा नगर कर्क रेखा के निकट स्थित है? तो ये कोलकाता, कोलकाता हो जाएगा, कोलकाता। कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो बराबर भागों में बांटता है? तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, डी वाला सही है। भारत, कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? तो इसमें तो आप आसानी से कर सकते हो, झारखंड लिखा है, मणिपुर लिखा है, और कौन सा राज्य? और राज्य आपका मिजोरम है, त्रिपुरा है, तो इसका मणिपुर हो जाएगा आंसर, ठीक है, मणिपुर हो जाएगा। जून माह में निम्नलिखित निम्न स्थानों में कहाँ पर दिन की अवधि अधिकतम होती है? तो ये दिल्ली में, दिल्ली में होती है, सर्वाधिक होती है, दिन की अवधि होती है। इक्कीस जून को सूर्य उत्तरायण स्थिति के सर्वोच्च बिंदु पर होता है। इस माह में कर्क रेखा से उत्तर जाने पर दिनों की अवधि बढ़ने लगती है। दिल्ली की स्थिति उपयुक्त विकल्प में से सबसे उत्तर में स्थित है। कौन सा शहर कर्क रेखा से सबसे निकटस्थ निकटस्थ स्थित है? तो ये जबलपुर, कौन सा? जबलपुर हो जाएगा। अच्छा, मतलब जबलपुर, अहमदाबाद, उज्जैन, वाराणसी, तो जबलपुर इसमें होगा आंसर। नदियों में कौन, भारत की नदियों में कौन कर्क रेखा को दो बार काटती है? तो माही नदी दो बार काटती है, माही नदी दो बार काटती है। अगला है, अगला देखो यहाँ से शुरू होता है मानक समय। मानक समय जो geography geography का टाइम मतलब टॉपिक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, तो देखते हैं भैया।
ये रहा आपकी मानक समय रेखा, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। कहाँ कहाँ से गुजरती है? उत्तर प्रदेश से गुजरती है, छत्तीसगढ़ से गुजरती है, उड़ीसा से गुजरती है, आंध्र प्रदेश से गुजरती है। मतलब कितने राज्यों से? पाँच राज्यों से होकर गुजरती है। ठीक है भैया, चलो चलते हैं सीधे क्वेश्चन पे। लिखा है कि जब भारतीय मानक समय मानक समय के याम्योत्तर पर अर्धरात्रि है, एक स्थान पर सुबह छः बजता है, उस स्थान की अवस्थिति जिस याम्योत्तर पर है उसका तो एक सौ बहत्तर डिग्री और तीस मिनट पूर्वी देशांतर, क्योंकि चार मिनट का अंतर होता है, ऐसे ही नहीं सब कुछ लिखा है यहाँ पर। एक घंटा बराबर पंद्रह डिग्री होता है, तो एक घंटा बराबर पंद्रह डिग्री होता है, तो भारत का मानक समय रेखा होता है साढ़े बयासी डिग्री यामोत्तर, अर्थात नब्बे प्लस साढ़े बयासी जोड़ दो तो इसमें जुड़ जाएगा नौ आठ सत्रह एक सौ बहत्तर सही एक बटे दो डिग्री पूर्व होगा। गुजरात के सबसे पश्चिमी गांव और अरुणाचल प्रदेश के सबसे पूर्वी छोर पर स्थित वालांग के समय में कितने घंटे का अंतराल होगा? तो ये होता है दो घंटे का होता है। कितने? दो घंटे का होता है, दो घंटे का होता है। फिर अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे, कहता है कि उत्तर प्रदेश मतलब निम्न कथनों पर विचार कीजिए, कौन से सही है? जबलपुर की देशांतर रेखा इंदौर और भोपाल की देशांतर रेखाओं के बीच है, औरंगाबाद का अक्षांश वडोदरा व पुणे के अक्षांशों के बीच है, बंगलुरु की अवस्थिति चेन्नई की तुलना में अधिक दक्षिणावर्त होती है। तो ये दो और तीन वाला सही हो जाएगा, बाकी ए वाला गलत हो जाएगा। ठीक है, अगला देखो, अगला क्वेश्चन क्या कहता है आपसे, कहता है कि कौन सा कौन सा शहर भारतीय मानक समय रेखा देशांतर के निकटतम है? तो ये हो जाएगा रीवा, एमपी का रीवा हो जाएगा, एमपी का रीवा, ठीक है, एमपी का रीवा हो जाएगा। यदि मानक समय मानक समय के अनुसार पूर्वाह्न के दस बजे हैं तो बयानबे डिग्री पूर्वी देशांतर पर श्रीलंका स्थानीय समय बताइए क्या होगा? तो ये मतलब कितना बानवे डिग्री पूर्वी देशांतर है, तो साढ़े बयासी डिग्री जो होता है मतलब पूर्वी देशांतर होता है, उसको घटा दो इसमें से, नौ डिग्री हो जाएगा आपका, नौ साढ़े नौ डिग्री देशांतर का अंतर आएगा, तो ये आ जाएगा। तब इसमें से एक डिग्री में आता है, एक देशांतर में चार मिनट का अंतर आता है, गुणा करा देना, अड़तीस मिनट आ जाएगा इसमें, तो ये बी वाला आपका आंसर आ जाएगा। यदि मानक समय या उत्तर पर 120 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थानीय समय क्या होगा? तो 120 डिग्री और पूर्वी देशांतर, इसमें भी वही सेम लगेगा, सैंतीस डिग्री सैंतीस मिनट आएगा घटाने पे। एक देशांतर में चार मिनट का अंतर होता है, 150 मिनट हो जाएगा, दो घंटे तीस मिनट का अंतर आएगा इसमें, तो कितना हो जाएगा? यदि मतलब मानक समय यामोत्तर पर मध्याह्न है, मध्याह्न मतलब बारह बजे होंगे, तो जब बारह बजे होंगे तो चौदह दस बज के तीस मिनट आ जाएगा। यदि मानक समय की यामोत्तर नहीं गुजरती, कहाँ से नहीं गुजरती है? तो ये महाराष्ट्र से नहीं गुजरती है। ठीक है भैया। भारतीय मानक समय की देशांतर रेखा साढ़े बयासी डिग्री किस नगर से होकर गुजरती है? पटना से होकर गुजरती है। पटना बिहार से होकर नहीं यार, पटना से तो नहीं गुजरती, इलाहाबाद से गुजरती है। ठीक है, इलाहाबाद से गुजरती है। कौन सा देशांतर भारत की प्रामाणिक मध्याह्न रेखा साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। और मानक समय रेखा किसके समीप से लिया गया? इलाहाबाद के नैनी कर देना। भारतीय मानक समय एवं ग्रीनविच माध्य समय जीएमटी में अंतर कितना है? साढ़े पाँच घंटे का अंतर है। कितना? साढ़े पाँच घंटे प्लस का अंतर है। ठीक है, प्लस वाला लिखना है इसमें, क्योंकि साढ़े पाँच घंटे अपना आगे है। ठीक है, उसके बाद में यदि अरुणाचल प्रदेश में तिरप में सूर्योदय पाँच बजे प्रातः होता है तो गुजरात में कांडला में सूर्योदय किस समय पर होगा? अगर पाँच बजे हो रहा है तो मतलब दो घंटे का अंतर पाँच दो सात बजे होगा। ठीक है, लगभग में सात बजे होगा, कुछ ऐसा ऑप्शन है? हाँ, लगभग में सात बजे होगा। कौन सा शहर दिल्ली के सबसे समीप के समीप के देशांतर पर स्थित है? मतलब दिल्ली के सबसे समीप के देशांतर पर स्थित है, तो ये हो जाएगा मतलब बेंगलुरु। ठीक है, कर्नाटक का बेंगलुरु हो जाएगा। अगला दूरस्थ बिंदु, यहाँ से को क्या को वही क्वेश्चन पूछे गए वो सभी डिस्कस कर लेते हैं। दूरस्थ बिंदु से क्या क्या क्वेश्चन आपके बने, चलते हैं भैया क्वेश्चन पे चलते हैं सीधे। ठीक है, क्वेश्चन क्या है भैया? देखो अगर यहाँ पर देखना चाहे तो देख लो एक बार में। उत्तरी बिंदु कौन सा है? इंद्री इंदिरा कॉल है, सियाचिन लद्दाख में स्थित है। और सबसे पूर्वी बिंदु क्या है? किबिथू है अरुणाचल प्रदेश में। पश्चिमी बिंदु क्या है? पश्चिमी बिंदु गुहार मोती गुजरात में। और दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी तमिलनाडु में स्थित है। ये मुख्य भूमिका है। अगर पूछे सबसे दक्षिणी तो इंदिरा पॉइंट है, ग्रेट निकोबार में स्थित है। अब ये चलते हैं क्वेश्चन पे। भारत का सबसे सुदूरस्थ सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु कौन सा है? तो ये हो जाएगा इंदिरा पॉइंट हो जाएगा, सी वाला सही है। भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? बड़ा निकोबार में, ग्रेट निकोबार में स्थित है। ठीक है, ग्रेट निकोबार में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखो, भारत का सबसे सुदूर दक्षिण में इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित है? तो ग्रेट निकोबार, बड़ा निकोबार में स्थित है। भारत के राज्यों का कौन सा एक युग्म सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्यों को इंगित करता है? सबसे पूर्वी राज्य है अरुणाचल प्रदेश और सबसे पश्चिमी राज्य है गुजरात। भारत का सुदूर पश्चिम बिंदु स्थित है कहाँ पर? तो पश्चिम वाला स्थित है अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी गुजरात में स्थित है। ठीक है, अगला देखो, भारतीय नगरों में कौन सा एक सबसे अधिक पूर्व की ओर स्थित है? तो सबसे अधिक पूर्व में कौन सा स्थित है भैया?
लखनऊ, अच्छा भोपाल, हैदराबाद, हाँ ठीक है। कर्नाटक वाला दक्षिण में और भोपाल एमपी बीच में पड़ जाता है। हैदराबाद आपका इधर ये भी दक्षिण में पड़ेगा, तो किधर कहता है पूर्व में स्थित है, ठीक है। अगला देखो, अगला क्वेश्चन, भारत का कौन सा स्थान जहाँ पर बंगाल की खाड़ी अरब सागर तथा हिंद महासागर मिलते हैं, तो उसे कहते हैं कन्याकुमारी कहते हैं। अब है सीमावर्ती देशों से क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए, उन सभी क्वेश्चन को देख लेते हैं। चलो भैया क्वेश्चन पे देख लेते हैं। सीमावर्ती देश अगर देखा जाए आपसे तो ज़्यादातर यही बांग्लादेश का, चीन का, पाकिस्तान है, नेपाल है, यही है अपने, ठीक है। इनसे बॉर्डर पूछा जाएगा। पाकिस्तान से बांग्ला, पश्चिम बांग्लादेश से पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम लगते हैं। चीन से लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश लगेगा। पाकिस्तान से लद्दाख, जम्मू कश्मीर और पंजाब और, और राजस्थान और गुजरात लगेगा। नेपाल से उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम लगेगा। तो यही सब चीज़ें हैं यहाँ पर दिखाई गई। उसके बाद में लद्दाख, लद्दाख से पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन बॉर्डर साझा करते हैं। उत्तराखंड, नेपाल और चीन। पश्चिम बंगाल से बांग्लादेश, नेपाल, भूटान। सिक्किम से नेपाल, चीन, भूटान। असम से बांग्लादेश और भूटान। और अरुणाचल प्रदेश से चीन, म्यांमार, भूटान। और मिजोरम से बांग्लादेश, म्यांमार, ठीक है। ये सब कुछ दिया गया है। यहाँ पर अगर देखना चाहो तो देख लो, क्योंकि ऊपर से नागालैंड, मेघालय, मणिपुर और मिजोरम, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है, ये सब कुछ दिया गया। क्वेश्चन पे ही चले, इसे मज़ा नहीं आ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन पे चलो भैया। पहला क्वेश्चन ये कहता है, पहला क्वेश्चन कहता है कि असम भूटान बांग्ला असम भूटान तथा बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ है। अच्छा, असम जो है भूटान और बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ है। पश्चिम बंगाल भूटान तथा नेपाल की सीमाओं से लगा हुआ है, भूटान से लगा, नेपाल से, ठीक है। मिजोरम बांग्लादेश तथा म्यांमार की सीमाओं से लगा है। कौन सा है, कौन से कथन सही है, कौन से भैया कथन सही है? तो कथन जो आपके सही है वो सही है, एक दो तीन, तीनों कथन सही है, ठीक है। अभी ऊपर पढ़ भी चुके थे ना, असम है भूटान और बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ है। पश्चिम बंगाल आपका ये पश्चिम बंगाल भूटान और नेपाल की सीमाओं से, मिजोरम बांग्लादेश और मिजो बंगला म्याओ म्याओ, ठीक है, ऐसे याद कर लो, मिजो बंगले में म्याओ म्याओ, ठीक है। आगे देखो, अगला क्वेश्चन क्या है, जैसे ये देखो जस्ट उसने मैप, मैप पे दिखाया गया है इसमें, ठीक है, देख लेना। किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है? कौन सा राज्य है भैया, कौन सा राज्य है? बहुत बार पूछा गया इसको। मणिपुर। मणि भैया बंगले में कहाँ मिल जाएगी, ऐसे याद कर लेना, ठीक है। मणि बंगले में कहाँ मिल जाएगी, बंगले में कभी नहीं मिलेगी, तो मणि नहीं मिलेगी। उसके बाद में कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा साझा नहीं करता है? कौन सा राज्य है? नाग, अच्छा, नाग भी बंगले में नहीं मिलेंगे, नाग भी नहीं मिलेंगे और मणि भी नहीं मिलेगी, तो ये नहीं लगते हैं। बांग्लादेश की सीमा से लगे भारत के राज्य कौन से? बांग्लादेश से लगेंगे मेघ, असम, असम भैया असम, ठीक है, पश्चिम बंगाल, बंगाल और त्रिपुरा, त्रिपुरा, ठीक है, त्रिपुरा, तीनों लोगों से पूरी होगी अपनी बंगला। पश्चिम बंगाल बंगला, वो तो याद कर लेना। औसम भैया अपना बंगला कैसे औसम बनाएंगे। मेघालय मेघों से भरा होगा बंगला, ओह अच्छा ठीक है। अगला देखो कि भारतीय राज्य की सीमाएं भूटान राष्ट्र के साथ नहीं लगती हैं। भूटान, ठीक है, भूटान तो भूटान मेघालय नहीं लगेगा। सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल लगते हैं भूटान से। कौन कौन से लगते हैं? तो सिक्किम लगेगा, अरुणाचल प्रदेश लगेगा, पश्चिम बंगाल लगेगा, असम लगेगा, ठीक है, ये सब लगते हैं। अगला देखो, भूटान के साथ सीमा साझा नहीं करता है तो भूटान के साथ बिहार नहीं लगेगा। अच्छा, ये क्या दिया गया है भैया? ये अरे भैया का है, आईएएस का पूछा गया है, इनको मैच कराना है। उन्नीस सौ विवादात्मक मुद्दे हैं, ठीक है, इनको इसी में पढ़ लेते हैं। नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे भारत और पाकिस्तान के बीच प्रारंभ सम्मिश्र संवाद प्रक्रिया के तहत वार्ता हेतु कुल छः मुद्दे निर्धारित थे, जिन्होंने सर क्रीक की समुद्री जल सीमा, सिंधु जल सिंधु नदी जल के बंटवारे के अंतर्गत तुलबुल तथा वुलर बैराज तथा नियंत्रण रेखा पर अन्य दलों का विनियोजन शामिल था। सर क्रीक क्षेत्र को ए को सर क्रीक क्षेत्र, बी को नियंत्रण रेखा तथा सी को सिंधु नदी क्षेत्र को दर प्रदर्शित किया गया। तो इसको मैच करना था केवल। अगला देखो, कहता है कौन सा भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करता है? म्याऊं म्याऊं, अरुण जो है अरुण, अरुण म्याऊं म्याऊं करता है, तो अरुण अरुणाचल प्रदेश, म्यांमार। भारत के किस राज्य की?